हेलो एवरीवन, मैं संदीप खारी और आज हम कवर करेंगे Upper Dwarka Expressway का अपना फेज़ टू। फेज़ वन हमने कवर किया था N H eight sector eighty three Safari Mall से सेक्टर एटी नाइन ए जो हमारा ए टी एस का प्रोजेक्ट था मैरीगोल्ड, वहाँ तक जो रेलवे हमारा फाटक आया था वहाँ तक। और आज जो हम कवर करेंगे सेक्टर 99 ए से शोभा सिटी सेक्टर 108 दिल्ली बॉर्डर तक। तो आइए शुरू करते हैं।
ये लेफ्ट हैंड पे आप जो भी प्रोजेक्ट देख रहे हैं ये सेक्टर 99 ए के हैं और ये परीना ग्रुप का प्रोजेक्ट है। और ये देखेंगे एसोटेक ब्लीट प्रोजेक्ट है जो कि सेक्टर 99 में लगता है। और यहाँ से अब सीधा हम ड्रोन कर लेते हैं टूवर्ड दिल्ली साइड में और चलते हैं बॉर्डर तक सारे प्रोजेक्ट एक्सप्लेन करते हुए। लेफ्ट हैंड पे जो प्रोजेक्ट अंडर कंस्ट्रक्शन है ये कॉन्सेंट ग्रुप का है, two B H K three B H K under construction, Mivan construction है। ये बढ़िया रिटर्न आया है और बढ़िया रिटर्न आएगा। और उसी के बाद कॉन्सेंट ग्रुप का सेकंड प्रोजेक्ट है लेफ्ट हैंड पे जो ready to move in project है जिसमें फैमिलियाँ रह रही हैं। इसमें भी ज़्यादा रिटर्न नहीं आया क्योंकि टू बी एच के में काफ़ी छोटा लेआउट निकाल रहा था डेवलपर ने यहाँ पे, और मैक्सिमम जो अपार्टमेंट है यहाँ पे वो मारुति वालों ने ही परचेज किए थे। लेफ्ट हैंड पे जो भी आप पार्किंग देख रहे हैं, गाड़ियाँ देख रहे हैं, वो टोटल ही लैंड है। और लेफ्ट हैंड में फिर जितनी भी ये लैंड दिखाई देगी आपको, रोड निकल रही है, यहाँ पे रहेजा की लैंड है, रहेजा वन्या सिटी के नाम से जो ये रोड दिखाई जा रहा है ये लैंड है। यहाँ पे रहेजा के प्लॉट भी थे और अपार्टमेंट भी हैं जिनका काम रुका हुआ है, लोगों का पैसा फंसा हुआ है रहेजा का। तो ये रोड देख सकते हैं आप, बिल्कुल ब्लैक रोड है, टिप टॉप रोड है। और यहाँ से अब थोड़ा सा हम टर्न लेंगे, सेम रोड पे चलेंगे हम टूवर्ड दिल्ली साइड। यहाँ से हमारा कोई भी मोड़ नहीं आएगा कि हमें मोड़ मुड़ के दिल्ली जाना पड़े, सीधा रोड है, सीधा रोड। अभी राइट हैंड पे सेक्टर 102 दिखाई देगा जहाँ पे सत्या हाइव करके कमर्शियल है। उससे पहले जो आपको एक रोड दिखाई दे रही है जो क्रॉस कर रही है, ये राइट हैंड पे जो रोड दिखाई दे रही है, यहाँ पे प्लॉट हैं 99 सेक्टर के अंदर जी नाइन्टी नाइन। जी नाइन्टी नाइन प्लॉट की यदि मैं बात करता हूँ तो जी नाइन्टी नाइन का प्लॉट का रेट पचपन से साठ हज़ार रुपये पर गज स्टार्ट हुआ था अब से दो से ढाई साल पहले, और आज का जो रेट है डेढ़ से दो लाख रुपए पर गज के बीच का रेट है। तो यहाँ पे भी बहुत अच्छा रिटर्न आया है, एक उम्मीद से कई गुना ज़्यादा रिटर्न आया है। ये जो रोड है अभी राइट हैंड पे, यहाँ से जो भी इधर अपना झज्जर साइड से आते हैं, गुड़गांव के हरियाणा के अदर ज़िले पड़ते हैं, तो यहाँ से कनेक्टिविटी बनती है उनकी इस रोड से और गोल चक्कर से वो यहाँ से एंट्रेंस होती है गुड़गांव के अंदर। ये जो राइट हैंड पे जो गाड़ियाँ चल रही हैं इसी रोड पे आगे जाके जी नाइन्टी नाइन है, जिसका मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ कि रेट कम था और आज बहुत अच्छा रेट है। ये स्क्रीन पे मॉल है सेक्टर 102 के अंदर सत्या हाइव।
और ये गोल चक्कर है, यहाँ से राइट जाएँगे मेन Dwarka-Expressway. और राइट हैंड पे जो एक और कमर्शियल दिखाई दे रहा है ये जेएमएस डेवलपर का है बाय नेम मरीन स्क्वायर। ये काफ़ी टाइम से कंस्ट्रक्शन चल रही है लेकिन पोजीशन नहीं दी। राइट हैंड पे एक और प्रोजेक्ट था एमआर ग्रुप का, एमआर गुड़गांव ग्रीन। और भी जो स्क्रीन पे राइट हैंड पे ये एक अफोर्डेबल प्रोजेक्ट है आर ऑफ अलियास। ये जो टावर दिखाई दे रहा है थ्री बी एच के, इसका बहुत अच्छा रिटर्न आया है। तो आलियास थ्री बी एच के का रिटर्न आया बहुत अच्छा, टू बी एच के का इतना ज़्यादा अच्छा रिटर्न नहीं आया क्योंकि लेआउट काफ़ी अच्छा नहीं था। और लेफ्ट हैंड पे आप एक स्कूल देख रहे हैं, हेरिटेज इंटरनेशनल स्कूल देख रहे हैं। और सबसे मेन चीज़ क्या है कि रोड जो बनी हुई बिल्कुल टिप टॉप रोड बनी हुई है, ब्लैक, किसी तरह का कोई ब्रेकर नहीं है। ये स्कूल है, स्कूल का गार्डन है पीछे लेफ्ट हैंड पे। और अभी जो राइट हैंड पे प्रोजेक्ट दिखाई दे रहा है ये भी एमआर ग्रुप का प्रोजेक्ट है, एमआर इंपीरियल गार्डन। इसका भी अच्छा रिटर्न आया है। थ्री बी एच के जिस टाइम पे लॉन्च हुआ था तो एटी एट्टी फाइव के अराउंड अस्सी से पचासी लाख रुपए में था, आज एक तीस एक पैंतीस में आता है, एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए के आसपास आता है राइट हैंड पे जो प्रोजेक्ट है। हमेशा जैसे कि आप देखेंगे एम आर पार्किंग जो देता है एक शॉर्ट अलग से रखता है, तो उसकी ये पार्किंग है। उसके बाद जो दिखाई देगा बी पी टी पी है, तो बी पी टी पी की जो रहता है हमेशा अपना उसी चीज़ों को लेके रहता है कि सेक्टर 102 जो है मैक्सिमम पार्ट ऐसा है जहाँ पे कि हमेशा पानी भरा रहता है। और उसके बाद देखेंगे यहाँ पे जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है आपको शापूरजी पालनजी का प्रोजेक्ट है, अडानी का है, अडानी ओस्टर, इन दोनों प्रोजेक्ट ने अच्छा रिटर्न दिया। इसी के साथ में सेक्टर 102 में डीपीएस स्कूल है। अडानी का जो ओस्टर गार्डन है उसने अच्छा रिटर्न दिया है। बाकी जो इंडिया की नंबर वन कंस्ट्रक्शन कंपनी है जिसका प्रोजेक्ट है यहाँ पे शापूरजी पालनजी बाई नेम जॉय विले के नाम से प्रोजेक्ट है, उसने भी बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। उसके बाद ये जो रास्ता देखेंगे ये राइट हैंड पे ये अडानी और जो जॉय विले है शापूरजी पालनजी का, वहाँ के वहाँ से निकल जाता है main Dwarka expressway. Left hand पे एक और इंटरनेशनल स्कूल आप देख रहे हैं। और जो नई चीज़ें हैं राइट हैंड पे आप लैंड देख रहे हैं, यहाँ पे अडानी के दीनदयाल प्लॉट हैं। उसके बाद जो लैंड देख रहे हैं वहाँ पे शीतला माता ट्रस्ट के तहत 50 से 60 एकड़ लैंड के ऊपर हॉस्पिटल बन रहा है। काफ़ी लोग यहाँ से अवेयर हैं, काफ़ी लोग अवेयर नहीं हैं। उसके बाद जो ये राइट हैंड से रास्ता जाता है ये भी मेन Dwarka-Expressway पे चला जाता है। यहाँ से चलेंगे हम 500 से 700 मीटर तो मेन Dwarka-Expressway आ जाएगा। एक ये रास्ता है, फिर एक और सेकंड रास्ता है, ये दोनों मेन Dwarka-Expressway पे चले जाते हैं। अब राइट हैंड पे आएगा सेक्टर 103। सेक्टर 103 Dwarka-Expressway पे पता नहीं क्यों ही ऐसा सेक्टर है जहाँ पे प्रोजेक्ट आके रुक जाते हैं, डेवलपर पूरा काम नहीं कर पाते हैं। यहाँ पे सबसे पहला जो एग्जांपल है, ये प्रोजेक्ट रुका हुआ है सामने, ये लैंडमार्क ग्रुप का है, कंस्ट्रक्शन रुकी हुई है, लोगों का पैसा फंसा हुआ है। और सेकंड प्रोजेक्ट जो रुका हुआ है वो अंसल ग्रुप का रुका हुआ है। थर्ड प्रोजेक्ट जो रुका हुआ है यहाँ पे सिद्धार्थ बिल्डर का रुका हुआ है और एक और अफोर्डेबल रुका हुआ है माहिरा ग्रुप का। ये सारे प्रोजेक्ट रुके हुए हैं। अभी जो राइट हैंड पे काम चल रहा है ये नियो का कमर्शियल है, एक मॉल बन रहा है। उसके बाद जो आपको बिल्डिंग दिखाई दे रही है जिसमें घने सारे टावर हैं, ये लैंडमार्क ग्रुप का प्रोजेक्ट है जिसने लोगों का पैसा खाया हुआ है, ना ही पोजीशन दी है और ना ही पैसा रिटर्न दिया है। उसके बाद लेफ्ट हैंड पे देखेंगे तो ये क्रिकेट ग्राउंड है। और उसके बाद लेफ्ट हैंड पे जो आपको बिल्डिंग दिखाई दे रही है एम थ्री एम ग्रुप का प्रोजेक्ट है by name wood sire. M three M वाले वैसे तो अपना प्रोजेक्ट सेक्टर पैंसठ गोल्फ स्टेट को पहला प्रोजेक्ट बताते हैं, लेकिन सेक्टर 107 वाला इनका पहला प्रोजेक्ट है जो वुड सायर है। 4200 के रेट से स्टार्ट हुआ था, आज आठ हजार रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट है। तो रिटर्न इसने ठीक ठाक दिया है और वेल मेंटेन है, केवल माइनस पॉइंट एक ही है। यहाँ का जो बेसमेंट है उसमें पानी भर जाता है, पार्किंग की प्रॉब्लम होती है, क्योंकि ये जो आप रोड देख रहे हैं इसके पैरेलल रोड चल रही है और पैरेलल पानी भरा हुआ है। ये काफ़ी बड़ा माइनस पॉइंट है, जो कि अभी कोई इतनी ज़्यादा बारिश भी नहीं हुई है और यहाँ पे कंटिन्यू पानी भरा रहता है, चाहे कोई सा भी मौसम क्यों ना हो। और लेफ्ट हैंड पे जो आपको बिल्डिंगें दिखाई दे रही हैं, एक्सप्रियन जो डेवलपर है उसका प्रोजेक्ट है। ये भी एक नॉर्मल है, ज़्यादा इसने रिटर्न दिया नहीं है। उसके बाद रहेजा का प्रोजेक्ट है और यहाँ से राइट जाएंगे तो भी मेन Dwarka-Expressway साइड में निकल जाएंगे। ये जो स्क्रीन पे है ये रहेजा का प्रोजेक्ट है, ये एवरेज है, यानी कि बीच में आके प्राइस रुक गए हैं, ना ही मेंटेन है ना ही कुछ चीज़ें अच्छी हैं इसमें। अभी राइट हैंड पे जो ये लैंड दिखाई दे रही है आपको, ये एमआरजी ग्रुप ने यहाँ पे लो राइज फ्लोर लॉन्च किया है। अभी यहाँ से मैं कैमरा घुमा के एक बार आपको जो गोदरेज का प्रोजेक्ट है जिसने Dwarka-Expressway पे सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है वो दिखाऊंगा। और ये शोभा सिटी का प्रोजेक्ट दिखाई दे रहा है सामने, जिसके ऊपर हवाई जहाज उड़ रहा है। यहाँ से कैमरा घुमा के, ड्रोन घुमा के एक बार आपको ये दिखाता हूँ गोदरेज मेरिडियन। ये प्रोजेक्ट है गोदरेज ग्रुप का मेरिडियन सेक्टर 106 के अंदर। कुछ टाइम पहले ही, अभी तकरीबन डेढ़ साल पहले छः से, ओ सॉरी छः बोल रहा हूँ, आठ हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट लॉन्च हुआ था और आज का जो रेट है पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट है। माईवान कंस्ट्रक्शन है, अच्छे लेआउट हैं, लिस्टेड कंपनी का प्रोजेक्ट है, तो अच्छा रिटर्न दिया। जिसने पैसा लगाया हुआ है उसको पता है। ये पीछे प्रोजेक्ट जो मैं आपको बताया था वो सारे हैं।
और अब आ जाता है लास्ट में जो स्क्रीन पे प्रोजेक्ट दिखाई दे रहा है, बहुत बड़े डेवलपर का ये प्रोजेक्ट है। ये शोभा डेवलपर का प्रोजेक्ट है सेक्टर 108 के अंदर। ये प्रोजेक्ट भी तकरीबन साढ़े सात से आठ हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट के रेट पे लॉन्च हुआ था। आज जो इसका रेट है सोलह से सत्रह हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट है। और आपकी नॉलेज के लिए बता देता हूँ, पूरे दिल्ली गुड़गांव एनसीआर के अंदर पहला ऐसा प्रोजेक्ट है जो माईवान कंस्ट्रक्शन पे था और डेवलपर ने पोजीशन दी है। सबसे पहला माईवान कंस्ट्रक्शन पोजीशन वाला प्रोजेक्ट शोभा सिटी है। बहुत अच्छा रिटर्न आया है और बहुत अच्छी लोकेशन है। आप देखेंगे प्रोजेक्ट के अंदर वर्ल्ड क्लास के आपको गार्डन मिलेंगे, वर्ल्ड क्लास का क्लब मिलेगा और ये क्रिकेट ग्राउंड मिलेगा प्रोजेक्ट के अंदर। इतना ज़्यादा ग्रीन एरिया है। मैं आपको कैमरा इधर घुमा के दिखा देता हूँ। ये पूरा ग्रीन एरिया है, सॉरी गार्डन है, क्रिकेट ग्राउंड, क्रिकेट ग्राउंड है। गार्डन अलग से भी देखेंगे आप, बीच में वर्ल्ड क्लास का क्लब देखेंगे। यहाँ पे माईवान कंस्ट्रक्शन का पहला प्रोजेक्ट जिसने पोजीशन दी है। और ये सेक्टर 109 के अंदर लो राइज शोभा के विला है, विला। और फिर एटीएस के दो प्रोजेक्ट हैं जो एवरेज रहे हैं सेक्टर 109 के अंदर। और यहाँ के बाद जो आपको ब्लू कलर का बोर्ड दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बॉर्डर आ जाता है और यहाँ से दिल्ली स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पे दिल्ली के ट्रैफिक पुलिस वाले खड़े रहते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें।